Hello friends, welcome back to myhappyplacemyterracegarden. मैं शिल्पा भोपाल से। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ गार्डनिंग में व्यस्त और मस्ती होंगे। फ्रेंड्स, कल मैंने आप लोगों के साथ मेरा शॉपिंग हॉल शेयर किया था, जो मैंने विंटर के प्लांट्स ख़रीदे हैं। कुछ अगर आप लोगों ने उसको चेकआउट नहीं किया है तो आप उसे जाकर देख सकते हैं। तो आज सुबह सुबह मैंने अपने वही उनमें से ही कुछ एक प्लांट्स हैं जिनको मैंने रिपोर्ट भी कर लिया है। तो आज वही मैं आप लोगों के साथ उसकी रिपोर्टिंग प्रोसेस और जो मैंने जो मैंने उसमें soilmix बनाई है वो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाली हूँ। और देखिए ये मेरे वेरीगेटेड वाले एक्सोरा जो है वो कितने ज़्यादा सुंदर दिख रहे हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, आज मेरे इसमें स्थल कमल में ये एक फ्लावर खिला है येलो कलर का। देखिए कितना सुंदर अभी हाफ ब्लूम हुआ है, ये पूरा खिल जाएगा। एक कुछ एक हिबिस्कस जैसा ही दिखता है, सिंगल पेटल वाले हिबिस्कस जैसा ये फ्लावर दिखता है। और अभी बहुत सारी कलियाँ इस पर अभी और भी बनी हुई हैं। बस इस प्लांट का यही है कि इसमें बहुत जल्दी ये वाइट मेल पाउडरी मिल्ड्यू लग जाता है और बहुत जल्दी एफिड्स का इसके ऊपर अटैक होता है। तो इसके ऊपर रेगुलरली बेसिस पे हमको फंजीसाइड और इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करते रहना पड़ता है। और देखिए कितना सुंदर ये फ्लावर अभी खिल के खिला है, हाफ ब्लूम है हालाँकि ये, लेकिन इसकी सुंदरता जो है वो देखते ही बनती है। ये देखिए इस तरीके से ये चिड़िया जो है ये मेरे सारे ही गुड़हल के सारे जितने गुड़हल में मेरे फ्लावर लगते हैं, कलियाँ लगती हैं, कुछ रहने ही नहीं दे रहे हैं। आते जाते इतनी सारी चिड़िया मेरा सारा का सारा कलियाँ खाए जा रही हैं। सुबह के टाइम पे तो छत पे यही है कि चिड़िया कुछ रहने ही नहीं देती। देखिए कुछ एक फ्लावर्स हैं जो कलियाँ वो छोड़ देती हैं तो वो ब्लूम हो जाती हैं। आज ही सुबह इस पर से मैंने इतनी सारी कलियाँ तोड़ी हैं जो चिड़िया जो है वो आधा आधा खाकर चली गई है। तो चलिए देखते हैं कि अभी मेरे, मैंने किस तरीके से सारे जो पॉट्स हैं, प्लांट्स हैं वो रिपोर्ट करे हैं। और देखिए अभी भी मेरे कई सारे जो प्लांट्स हैं ये अभी बच गए हैं, क्योंकि अभी इतना टाइम नहीं रहता, सुबह का टाइम है, ऑफिस भी जाना है, तो जितना काम हो सकता है उतना डेली डेली के बेसिस पे मैं सोचती हूँ निपट जाए तो ज़्यादा अच्छा है। तो चलिए देखते हैं। और देखिए एक झलक फिर से मेरे जीनिया की, जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रहे हैं। आप लोग भी सोचेंगे कि मैं हर वीडियो में बस यही दिखाती हूँ, लेकिन ये दिखाए बिना मेरा मन भी नहीं मानता। बहुत ज़्यादा सुंदर इस टाइम पे मेरे जीनिया और बालसम हो रहे हैं। और देखिए बालसम के जो वाइब्रेंट वाइब्रेंट से कलर होते हैं वो इतने ज़्यादा सुंदर दिखते हैं कि दिल खुश हो जाता है। और बिल्कुल लो मेंटेनेंस वाले ये प्लांट होते हैं। तो जैसा कि मैंने अपने लेटेस्ट वीडियो में बताया था कि मैं कुछ काफ़ी सारे अपने विंटर के प्लांट्स हमारे यहाँ मिलने लग गए थे, तो मैं सब खरीद के ले आई हूँ। तो आज मैं वही रिपोर्टिंग कर रही थी, तो सोचा आप लोगों के साथ भी मैं शेयर कर लेती हूँ कि मैं winter plants की सॉइल कैसे बनाती हूँ। हालाँकि इस टाइप इस टॉपिक पे मेरे कई सारे वीडियो पहले भी हैं चैनल पे, पर फिर भी जो नए लोग जुड़ते हैं उनके जानने के लिए मैं आप लोगों को आज ये दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले जो मैंने लिया है वो देखिए ये गार्डन सॉइल है। ये मेरे पिछले साल के winter plants की ही निकली हुई सॉइल है।
तो इसको मैंने अच्छे से एक दिन जब बीच में हमारे यहाँ धूप निकली थी तो इसको ड्राई कर लिया था। हालाँकि इसके अंदर बहुत ही अच्छी मात्रा में सैंड मिला हुआ है, इसलिए मुझे अलग से रेत नहीं मिलाऊँगी मैं। मेरी सॉइल में बहुत अच्छे से रेत मिली हुई है। और इसमें काफ़ी कुछ न्यूट्रिशन भी हमारा पिछले साल के प्लांट्स का जो है वो है, क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा विंटर्स में भी और इसमें भी हमेशा ही अपने सॉइल को फर्टिलाइज़ करते रहते हैं तो वैसे भी हमारी ये सॉइल में न्यूट्रिशन तो है, लेकिन फिर भी हम न्यू प्लांट्स लगा रहे हैं, इसलिए हम इसमें ऊपर से भी जो न्यूट्रिशन है वो ऐड करेंगे। तो ये मेरी पिछले साल की नॉर्मल गार्डन सॉइल है। इसके बाद मैंने एक पार्ट लिया। वैसे तो अगर आपके पास सैंड मिलाते हो आप तो आपको ये भूसी मिलाने की ज़रूरत नहीं है, पर मेरे पास है राइस हस्क तो मैं इसमें राइस हस्क भी मिलाऊँगी। तो ये मैंने राइस हस्क ले लिया है, चावल की धान जिसको बोलते हैं, चावल की भूसी वो है ये। इसके बाद मेरा ये एक पूरा इसका पूरा पार्ट जो है, ये मेरे घर का निकला हुआ किचन वेस्ट कंपोस्ट है। और आप देख सकते हैं कितनी ही अच्छे टेक्सचर में ये निकला है, बहुत अच्छी तरीके से डिकम्पोज हो गया है ये। तो ये मैं एक पार्ट में ये लेने वाली हूँ और एक पार्ट में लूँगी पत्तियों की खाद जो मेरी अभी थोड़ी पीछे रखी हुई है तो वो मैं अभी निकालूँगी। एक पत्तियों की खाद मैं हमेशा ही अपने विंटर के जो प्लांट्स हैं उसमें एक मेजर पार्ट में हमेशा मिलाती हूँ। तो वो एक पार्ट में पत्तियों की खाद मिलाऊँगी और गोबर की खाद। बाकी यहाँ पे लिया है ये अपन ने फंजीसाइड पाउडर ले लिया है मैंने थोड़ा सा और जो सबसे मेन चीज़ रहती है विंटर के प्लांट्स में भी और वैसे भी हम जब soilmix बनाते हैं तो उसमें एक पार्ट हम हमको एक मुट्ठी जो है ये बोन मिल ज़रूर मिलाना चाहिए। तो मैं ये बोन मिल मिलाने वाली हूँ और अगर आपके पास नीम, क्योंकि मेरी पत्तियों की खाद में नीम की पत्तियाँ बहुत ज़्यादा मिली रहती है, इसलिए मैं अलग से नीम खली नहीं मिलाती हूँ, पर आप अगर विंटर की सॉइल बना रहे हैं तो उसमें थोड़ी सी नीम खली भी ज़रूर डालिएगा एक हाथ मुट्ठी, क्योंकि नीम खली हमारा एक अच्छा इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड का काम करता है। तो नीम खली भी आप इसमें मिला लीजिएगा और थोड़ी सी दो दो, एक चम्मच के बराबर की मैं इसमें सरसों खली भी मिलाने वाली हूँ। बाकी अगर आपके पास सीवीड के ग्रेनुअल्स हैं तो आप वो डाल दीजिए, फिर आप एक्स्ट्रा में तो आप जितना डालते जाएँगे उतना कम रहता है, लेकिन बेसिक अगर आपके पास ये तीन चार चीज़ें हैं तो इससे भी आप आपके गार्डन की सॉइल प्लांट्स की जो पॉटिंग मिक्स है वो बहुत अच्छे से बना सकते हैं। और फिर हम जैसे विंटर्स स्टार्ट होंगे तो हम उसमें सरसों की खली है और ऊपर से कुछ कुछ खाद हमेशा डालते ही रहेंगे। तो बेसिक हमको जो पॉटिंग मिक्स है वो इस तरीके से तैयार करना है। अब मैं इसको मिला लूँगी। इसका देखिए बहुत ज़्यादा मैं कोई रेशियो से नहीं बनाती कि बिल्कुल कप से गिन गिन के बनाएँगे कि इतना कप ये या उतना कप, वो ऐसा नहीं है। अंदाजे से एक बड़ा पार्ट हम लेंगे गार्डन सॉइल का, उसके बाद हम उससे वन थर्ड पार्ट लेंगे हमारी जो भी कंपोस्ट है उसका एक वन फोर्थ पार्ट उसमें हमारा सैंड का हो जाएगा और बाकी सारी चीज़ें हम अंदाजे से मुट्ठी मुट्ठी जैसा हमारा पॉटिंग मिक्स है उस हिसाब से मुट्ठी मुट्ठी या चम्मच चम्मच भर के डाल देंगे। तो ये किसी भी चीज़ का कोई हार्म नहीं होता क्योंकि सारी चीज़ें हम ऑर्गेनिक यूज़ कर रहे हैं तो हमारे सॉइल में कभी उसका कुछ वो तो नहीं होता, उससे कुछ हार्म तो नहीं होता, लेकिन हाँ ये है कि बहुत मेजरमेंट करके लेने की भी कोई इतनी ज़रूरत नहीं होती है। तो अब मैं इन सबको मिक्स कर लूँगी और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैंने अपने सारे पोर्चुलाका और पर्सलेन के जो पॉट्स हैं वो खाली कर लिए हैं तो अब मैं इनमें इसको शिफ्ट करूँगी। तो winter plants की भी रिपोर्टिंग करना बहुत आसान है, उसमें कुछ भी अलग से हमें नहीं करना है। तो मैंने इसके नीचे देखिए पॉट में अच्छे से सारी ठीकरियाँ रख ली हैं, ये मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया अपना पूरा पॉटिंग मिक्स और आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा भुरभुरा और अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो ये मैं बस इसमें इस तरीके से डाल लूँगी और इसके ऊपर सिर्फ बिना कुछ करे हमको ये पॉलीथिन में से इसको निकालना है प्लांट को और इसके रूट्स को डिस्टर्ब किए बिना बीचों बीच रख देना है। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको बिना कहीं से, क्योंकि इसकी रूट्स जो होती हैं winter plants की बहुत सेंसिटिव होती हैं और छोटी बहुत ही टेंडर रूट्स होती हैं, तो हमको इन्हें बिना कुछ भी डिस्टर्ब किए, बिना कुछ भी डिस्टर्ब किए ऐसे के ऐसे इसके रूट बॉल को हमें रख देना। अगर बहुत ही ज़्यादा चिकनी मिट्टी ऐसा लगता है कि आपको है तो आप, और सूखी हुई है अगर, तो आप हल्की हल्की कहीं से थोड़ी बहुत मिट्टी, जैसे देखिए मेरी ये जो मिट्टी है ये बहुत ज़्यादा सूख गई है, तो ये हल्की हल्की सी चिकनी मिट्टी भी है ये, तो मैं इसको बस हल्का हल्का थोड़ा सा नीचे नीचे से हटा दूँगी। लेकिन आपसे मैं ये ये सलाह दूँगी कि आप बिगनर हैं, आप बिल्कुल कुछ मत हटाइए, आप बिल्कुल ऐसे के ऐसे प्लांट को उठाइए और रख दीजिए बस पूरे रूट बॉल के साथ, और इसको बहुत अच्छे तरीके से फिर से ऊपर से भर दीजिए और अच्छे से वाटरिंग करके स्टार्टिंग में दो एक दिन आप इसको सेमी शेड में रखिए, बाद में आप इसको फुल धूप में रख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम मैंने इसको लगा दिया। ऐसे ही मैं अभी अपने सारे जितने प्लांट्स हैं वो सारे ही लगा लूँगी बस। और अब मैं क्या करने वाली हूँ, आज तो मैंने इसकी रिपोर्टिंग करी है, वैसे ही रिपोर्टिंग में प्लांट जो है वो स्ट्रेस में रहता है इसलिए इसे कुछ नहीं करूँगी, लेकिन अभी ये मेरे प्लांट के ग्रोथ का टाइम है तो मैं इसकी जितने भी ये फ्लावर्स हैं ये सारे कट कर देने वाली हूँ। जैसे कि देखो आपको करके ही दिखा देती हूँ, तो ये मैं कट कर देने वाली हूँ, जिससे कि इसमें से अभी ये पूरी मैं ग्रोथ लूँगी इसमें। अभी मुझे इसमें फ्लावरिंग बिल्कुल भी नहीं चाहिए, जिससे कि ये मेरा प्लांट जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा और बुशी हो जाएगा। ये मैंने पूरे साल्विया के प्लांट्स लगा लिए हैं और इनके ऊपर से देखिए इस तरीके से ये पूरे फ्लावर्स इसके निकाल दिए हैं और पिटूनिया लगाए हैं। अभी मैं और soilmix बना रही हूँ, मेरी soilmix ख़त्म हो गई है, तो और soilmix बना के मैं बाकी के सारे भी प्लांट्स ट्राई तो करूँगी कि आज इतने ज़्यादा रिपोर्ट कर सकूँ तो कर लूँगी। तो ये आप देख सकते हैं इतने प्लांट्स मैंने आज ट्रांसप्लांट कर लिए हैं। अब मैं इनके अंदर ये पानी में मैंने थोड़ा सा सीवीड एक्सट्रैक्ट डाल दिया है, तो ये पानी में इन सब में फंजीसाइड और सीवीड का माइक्रो न्यूट्रिएंट का पानी जो है वो सब में एक एक मग्गा डाल दूंगी। अभी मेरे और भी दस से बारह प्लांट अभी और बचे हैं रिपोर्ट करने के, पर अब टाइम हो रहा है तो वो मैं काम कल करूँगी। आज मेरे इतने प्लांट्स जो हैं ये रिपोर्ट हो गए हैं। अब बस सब में इस तरीके से मैं एक एक मग्गा भर के पानी डाल दूंगी, जिससे कि इसके अंदर मैंने थोड़ा सा एप्सम सॉल्ट भी आप देख सकते हैं, ये ऊपर थोड़ा सा एप्सम सॉल्ट डाल दिया है और इसके अंदर फन-, पानी के अंदर फंजीसाइड और
सीवीड एक्सट्रैक्ट मिला दिया है।
तो बस फ्रेंड्स मेरे आज के वीडियो में इतना ही था। अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो कैसा लगा। जल्दी किसी नए वीडियो में मुलाकात होगी फ्रेंड्स, तब तक ले bye, take care and happy gardening.